फ्लैटिश ओपनिंग होती हुई कल के अच्छे मूव्स के बाद थोड़ा सा कंसोलिडेशन टाइप मूड इस समय सुबह सुबह नजर आ रहा है।
जी हाँ, बिल्कुल नजर आ रहा है। देखिए अभी तक कोई लीडरशिप नहीं आ रही निकल के। मैं ये कहूंगा जो अभी कुछ दस मिनट पहले कहा था कि निफ्टी बैंक को अवॉइड कीजिएगा और निफ्टी बैंक को अवॉइड कीजिएगा। निफ्टी स्टेबल होने में थोड़ा सा वक्त लेगा। देखिए वो सुबह जो कॉल थी करीब 60 का हाई लगा के आई है। मैं फिर कहूंगा थोड़ा सा रिस्क लेके उस पर कमिटेड रहिए। और कमिटेड कहां तक रहिए? कमिटेड रहिए फर्स्ट सेकंड बेस तक। 17942 अगर बाजार यहां पे थोड़ा सा थक रहा है तो ये एक अच्छे रिट्रेसमेंट में अगर जाता है, अगर थोड़ा सा शेड करता है ऊपर से, तो कम से कम सत्रह नौ सौ पचास की ट्रेजेक्टरी को अटेम्प्ट करेगा। लेकिन उस कॉल पे कमिटेड रहिए। बस पहली चीज यहां पर है, बैंक निफ्टी को अवॉइड करेंगे। कुछ स्टॉक्स जो अच्छा कर रहे हैं उसमें याद रखिएगा आज ऑटो के कुछ स्टॉक्स काफी अच्छा कर रहे हैं। बैंक्स में अगर आप देखें, कोई अगर आप देखें स्ट्रेंथ नहीं है। Look at M N M, Tata Motors, they are doing well, अच्छा खासा मूव यहाँ पे है। मारुति अच्छा कर रहा है, तो मंगलवार का फैक्टर जो है वो मारुति भी थोड़ा सा हावी होता हुआ। और एफएमसीजी के कुछ स्टॉक्स अच्छा कर रहे हैं और साथ ही साथ फार्मा स्पेस के अगर आप देखें, सिप्ला फार्मा में से नेस्ले अगर आप देखें एफएमसीजी बास्केट से अच्छा करता हुआ। और पावर की थीम में अगर आप देखें जो आपका पावर ग्रिड है वो सराबोर है और काफी शानदार तेजी यहाँ पर इसमें दिखाई दे रही है। एसबीआई बैकफुट पे, एचडीएफसी बैंक बैकफुट पे, तो ये बैंक्स थोड़ा सा अगर प्रेशर में है, बट स्टिल निफ्टी को देखिए तो कंफर्टेबली अठारह हजार के ऊपर प्लेस्ड है। लेकिन एक लेवल जहन में रखिएगा और वो है सत्रह नौ सौ पचास। हमको कमिटेड लॉन्ग पे निफ्टी की उस कॉल पे तब तक रहना है जब तक सेकंड बेस स्क्रीन पे मेंशन है। मानस, इस ओपनिंग को कैसे अप्रोच कर रहे हैं आप? और इस वक्त स्क्रीन पर एक चीज अगर आप शुरुआती पांच मिनट में देखें जो अच्छी लग रही है वो है ऑटो का बिहेवियर। आपका कन्विक्शन ट्रेड क्या होगा पहला?
तो देखिए, पहले अगर निफ्टी की बात करें, ये सही है कि हाई लेवल पे थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है, लेकिन अंडरटोन अभी भी बुलिश बना हुआ है। मेरा समझना है कि जब तक 17,950 की निफ्टी ना, नीचे ना फिसले निफ्टी, तब तक आप अपनी लॉन्ग पोजीशन में बिल्कुल बने रह सकते हैं। तो 17,950 के साथ आप बिल्कुल पोजीशन में बने रहिए और मेरे हिसाब से तो इस गिरावट पे खरीदारी करनी है, क्योंकि जो कुछ दिनों पहले मैंने फ्लैग पैटर्न की बात की थी करीब 4-5 दिन पहले, उसके जो टारगेट मैंने मेंशन किए थे वो 18,300 के आते हैं, तो वो लेवल बिल्कुल निफ्टी टेस्ट कर सकता है। तो अभी भी मैं काफी पॉजिटिव हूँ मार्केट पे। खरीदारी करनी है eicher motors में। देखिए ऑटो क्षेत्र अच्छा लग रहा है, eicher motors ने कंसोलिडेशन के बाद आज एक फ्रेश ब्रेकआउट दिया है। अब मेरा समझना है कि 100 day moving average already breach हो चुके हैं, तो 2500 के स्टॉप लॉस से करंट लेवल पर खरीदारी करिए 2650 के टारगेट के लिए।
ऑटोज में बढ़िया मूव आता हुआ और इंडिया मार्ट जो मानस ने कल के अच्छे अपटिक्स के बाद आज भी तेजी करने की बात करी थी, अब साढ़े चार परसेंट की मजबूती के साथ इंडिया मार्ट इस समय कामकाज करता हुआ। मानस वो रिविजिट करिएगा इंडिया मार्ट, स्टॉप लॉस ऊपर ले आऊं?
मार्ट की जहां तक बात है, बिल्कुल आप स्टॉप लॉस को थोड़ा ऊपर ला सकते हैं, करीब तीन साढ़े तीन।